नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल VR ASTROLOGY में। दोस्तों, आज के भौतिकवादी युग में लगभग हर व्यक्ति किसी न किसी प्रकार से कर्ज में दबा हुआ है, क्योंकि किसी न किसी कारणवश उसे कर्ज लेना पड़ता है। चाहे घर बनाना हो, गाड़ी लेना हो या फिर अपने बच्चों की शादी करनी हो, एक आम इंसान को कर्ज लेना पड़ता है। परंतु कई बार ये कर्ज बड़ी समस्या बन जाता है, क्योंकि कर्ज में डूबा हुआ व्यक्ति हमेशा चिंता में रहता है, मानसिक परेशानियां ऐसे व्यक्ति को हमेशा घेरे हुए रहती है। कई बार कर्ज चुकाना इतना मुश्किल हो जाता है कि व्यक्ति को सालों तक कर्ज के बोझ में दबा रहना पड़ता है। दोस्तों, अगर ज्योतिष के माध्यम से हम देखें तो कुंडली में षष्ठम भाव से हम कर्ज की जानकारी मिलती है। अगर कुंडली में षष्ठम भाव पीड़ित है, लग्नेश पीड़ित हैं, साथ में मंगल अगर नीच राशि का या फिर पापी प्रभाव में छठे भाव या फिर बारहवें भाव में बैठा है तो व्यक्ति को कर्ज से संबंधित परेशानियां रहेंगी। अगर लग्नेश का छठे भाव से संबंध बन जाता है तो भी व्यक्ति के जीवन में लगातार कर्ज की समस्याएं बनी रहती है। दोस्तों, आपके जीवन में भी ऐसा हो सकता है कि किसी न किसी कारणवश आपको कर्ज लेना पड़ा हो, चाहे वो मजबूरी में हो या कोई और कारण हो, परंतु ये कर्ज को चुकाना आपके लिए अगर समस्या बन चुका है और आप मन ही मन में घुट रहे हैं तो आज हम आपके लिए कुछ खास उपाय लेकर आए हैं। दोस्तों, इन उपायों की मदद से आपको एक सकारात्मक ऊर्जा जरूर महसूस होगी और आपके जो धन आगमन के स्रोत है वो खुलेंगे। तो आपको ये उपाय ज़रूर करने चाहिए। अगर आप ये उपाय करते हैं तो निश्चित मानिए कि आपके जीवन में धन आगमन के नए रास्ते खुलेंगे और आपका कर्ज देखते देखते ख़त्म हो जाएगा और आप एक सुकून भरी ज़िंदगी जी पाएंगे। तो दोस्तों, आपको ये उपाय ज़रूर करने चाहिए। देखिए दोस्तों, आपको शुक्ल पक्ष के मंगलवार से इस उपाय की शुरुआत करनी है। मंगलवार की सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर आपको एक जटा वाला नारियल लेना है। अब दोस्तों, छोटे से पात्र में सिंदूर ले लीजिए और उसमें चमेली का तेल मिलाकर घोल बना लीजिए। अब दोस्तों, उस नारियल पर आपको उस सिंदूर से स्वस्तिक बनाना है। स्वस्तिक बनाने के बाद दोस्तों, आपको हनुमान जी के मंदिर जाना है। साथ में आप लड्डू या फिर गुड़ चने का प्रसाद भी ले सकते हैं। हनुमान जी को ये नारियल आप अर्पित कीजिए और वहाँ पर बैठकर ऋण मोचन मंगल स्तोत्र का पाठ करें। दोस्तों, ये उपाय आपको मंगलवार के मंगलवार करना है। सात मंगलवार अगर ये उपाय आप करते हैं तो निश्चित मानिए हनुमान जी की कृपा से आपके जो भी कर्ज है वो सब कर्ज उतर जाएंगे। आपके जीवन में धन आगमन के नए स्रोत खुलेंगे और देखते ही देखते आपका सारा कर्जा उतर जाएगा। तो दोस्तों, मंगलवार के दिन से ये उपाय आप ज़रूर कीजिए, आपको निश्चित तौर पर लाभ होगा।
दोस्तों, इसके अलावा आप एक उपाय ये भी कर सकते हैं कि सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ पर गन्ने के रस से अभिषेक करना चाहिए। अगर ये आप करते हैं तो भी आपके लिए कर्ज मुक्ति के लिए एक रामबाण उपाय सिद्ध होगा। ये भी आप कर सकते हैं। एक बात का दोस्तों आप ख्याल रखिए कि कोई भी प्रकार का आप कर्ज या फिर लोन लेते हैं तो आपको मंगलवार के दिन कर्ज नहीं लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर कुंडली में षष्ठम भाव पीड़ित है, मंगल कमज़ोर हैं, फिर कर्ज चुकाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मंगलवार को लिया हुआ कर्ज आसानी से चुकता नहीं है, इसलिए धन का कोई भी लेन देन मंगलवार को नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, इस बात का आप विशेष ख्याल रखिए और जो भी उपाय हमने इस वीडियो में बताए हैं वो श्रद्धा और विश्वास के साथ करिए। भोलेनाथ और बजरंगबली की कृपा से आपके जीवन में जो भी कर्ज बने हुए हैं उनसे आपको मुक्ति मिलेगी और आप पर भगवान की कृपा, असीम कृपा आप पर बरसेगी। धन्यवाद।